नाम है Nitin, welcome to my channel English English 24/7 by Nitz. दोस्तों बचपन से हम काफ़ी कोशिश कर रहे हैं इंग्लिश बोलने की, उसके लिए हम काफ़ी सारे इंग्लिश ग्रामर को सीख रहे हैं, काफ़ी सारी बुक्स की मदद ले रहे हैं और काफ़ी सारी चीज़ें हमने समझ भी ली है। पर क्या भी कभी कभी आपने नोटिस किया कि आप उसको यूज़ कर पा रहे हैं कि नहीं? मैक्सिमम लोग यही कहते हैं कि हम इंग्लिश को समझ लेते हैं पर उसको बोल नहीं पाते। कारण क्या है दोस्तों कि हमने उसको बस याद कर लिया, उनके टिपिकल नेम याद कर लिए, एडवर्ब्स क्या होती है, कनेक्टर्स क्या होते हैं। उसको याद करने से आपको इंग्लिश बोलना नहीं आ जाएगा, इवन आपका डर और बढ़ जाएगा। इसलिए मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई है जिससे आपका वो डर दूर हो, डे वन से आप इंग्लिश में बात करना सीख पाएँ। अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दिए प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ से वो लिंक्स आपको मिल जाएंगे, उन वीडियोस को देखिए और समझिए इंग्लिश को कैसे यूज़ करना है, याद नहीं यूज़ करना कैसे हमें शुरू करना है। दोस्तों आज की वीडियो में जो वर्ड्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता है english words अगर हमारे माइंड में क्लियर हो गए तो हमारे लिए बात करना और इंग्लिश को समझना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो प्लीज़ आज की वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। अगर आपने इनको अच्छे से समझ लिया और इनका यूज़ करना आपने सीख लिया तो आपके लिए इंग्लिश में आज से ही बात करना बड़ा आसान होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा दोस्तों इंपॉर्टेंट english words. ये वो वर्ड्स हैं जो डेली लाइफ में हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं पर इनका यूज़ हम नहीं कर रहे। ठीक है दोस्तों, इनके नाम अलग-अलग हो सकते हैं, एडवर्ब्स बोलिए, कनेक्टर्स बोलिए, पर मैं आपको सिर्फ इनको वर्ड्स के रूप में बताना चाहूँगा। क्यों? क्योंकि हमें उनको यूज़ में लेना है। इनके नाम क्या है उनको भूल जाइए, आप समझिए बस ये वर्ड्स हैं। पहला हमारा वर्ड है दोस्तों सेल्डम, यानी कि कभी-कभी। अगर कोई एक्टिविटी आपकी कभी-कभी रेयर हो रही, कोई एक्सप्रेशन आप कभी-कभी देते हैं तो वहां पे आप सेल्डम वर्ड लगाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप बोलना चाह रहे हैं कभी-कभी मैं क्रिकेट खेलता हूँ, अब क्रिकेट रेगुलरली नहीं खेल रहा हूँ, कभी-कभी खेल रहा हूँ, तो वहां पे मैं सेल्डम वर्ड का इस्तेमाल करूंगा। तो सेल्डम आई प्ले क्रिकेट। कभी-कभी मैं स्कूल जाता हूँ, seldom I go to school. कभी-कभी तुम मुझे फोन करते हो, सेल्डम you call मी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गई हमारी बात सेल्डम को हमें कैसे यूज करना है। अब डेली लाइफ में कैसे यूज करना है, आप बाकी की हिंदी में बोलिए नो प्रॉब्लम। जैसे मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था इंग्लिश, वही हमें एक्टिवेट करना है, बस सेल्डम वर्ड लगा दीजिए। सेल्डम तुम मुझे परेशान करते हो, सेल्डम मैं कोल्ड ड्रिंक लेता हूँ। चाहो तो आप पूरी इंग्लिश बोलिए और चाहे तो वहां पे सिर्फ कभी-कभी वर्ड को एक्सप्रेस करना इंग्लिश में शुरू कर दीजिए, बाकी हिंदी एज it is रखिए, उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ना शुरू होगा। ठीक है दोस्तों, तो कभी-कभी आपको I hope so clear हो गया होगा। कभी-कभी मैं मार्केट जाता हूं तो seldom I go to market. अगला वर्ड है हमारे पास में अक्सर, यानी कि ऑफन। कोई ऐसी एक्टिविटी जो अक्सर आपकी लाइफ में होती है, कभी-कभी होती है, कभी नहीं होती है, तो वहां पे आप ऑफन वर्ड का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि मैं बोलूं अक्सर तुम मुझसे मिलने आते हो, तो often you come to meet me. अक्सर हम क्रिकेट खेलते हैं तो ऑफन we play cricket. ठीक है दोस्तों, कोई ऐसी एक्टिविटी जो अक्सर आपकी लाइफ में हो रही है, वहां पे अक्सर वर्ड के लिए आप ऑफन वर्ड का इस्तेमाल कर देंगे। इस एक्सप्रेशन चाहे तो पूरा इंग्लिश में बोल दीजिए, चाहे तो खाली ऑफन वर्ड वहां लगाइए, बाकी का एक्सप्रेशन हिंदी में दे दीजिए। ऑफन तुम मुझे परेशान करते हो, इस तरह भी आप इसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास आजकल, यानी कि नाउ डेज। आजकल इंग्लिश बहुत अच्छी है, nowadays English is very good. आजकल मेरे पास कुछ पैसे हैं, nowadays I have some money. यानी कि आज की डेट में आपके पास कुछ एक्टिविटीज चल रही हैं तो वहां पे आजकल वर्ड के लिए आप now days word का इस्तेमाल करेंगे। आजकल तुम मेरे दोस्त हो, nowadays you are my friend, इस तरीके से।
नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों हमारे पास इवन then, फिर भी। फिर भी हम कब यूज करते हैं? जब आ, कोई एक्टिविटी आप करना चाह रहे हैं और फिर भी मतलब वो एक्टिविटी उस फॉर्म में नहीं गई जिस समय आप उसको करना चाह रहे थे। जैसे मैंने इंग्लिश बोली फिर भी मुझे नौकरी नहीं मिली, यानी कि मैंने काम तो किया पर फिर भी रिजल्ट होता वो नेगेटिव चल गया, तो वहां पे फिर भी के लिए आप इवन then का वर्ड लगाएंगे। फिर भी तुम मेरे दोस्त हो, even then you are my friend. फिर भी हम खेल रहे हैं, even then we are playing, ठीक है। फिर भी मैं स्कूल जाऊंगा, even then I will go to school. आप चाहो तो पूरा एक्सप्रेशन एक साथ दो, वरना तो पहला वर्ड यानी कि इवन then लगाइए, बाकी का हिंदी में। इवन then मुझे भूख लग रही है, मैंने खाना तो खा लिया है, इवन then मुझे भूख लग रही है, तो पूरा हिंदी एक्सप्रेशन था, बीच में मैंने इवन then word लगा दिया, उससे वो एक्सप्रेशन चेंज हुआ। अगला वर्ड है दोस्तों हमारे पास आज भी, यानी कि इवन टुडे, यानी कि कोई चीज जो पास से चलती आ रही है और आज भी वो है, तो वहां पे आप इवन टुडे वर्ड का इस्तेमाल करेंगे। आज भी मैं तुम्हें पसंद करता हूं, even today I like you. आज भी मेरे पास पैसे हैं, even today I have money. ठीक है दोस्तों, कॉन्सेप्ट वही आपको फॉलो करना है जो मैंने आपको समझाया कि चाहो तो आप पूरा एक्सप्रेशन एक साथ दे दो और चाहो तो आप खाली इन वर्ड्स का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दीजिए, बाकी के एक्सप्रेशन चाहे आप हिंदी में देते रहिए, कोई इशू नहीं है। बट बेनिफिट तभी होगा दोस्तों जब आज से ही आप ये वर्ड रिप्लेस कर देंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि आप इन वर्ड्स को समझ लीजिए, याद कर लीजिए, फिर जब इनको बोलने की बारी आए तो फिर से आप हिंदी बोलो, अक्सर मैं खेलता हूँ, बार बार तुम आते हो, उससे कुछ नहीं होने वाला दोस्तों। तो प्लीज़ इन वर्ड्स को यूज़ करना आज से आप स्टार्ट कर दीजिएगा। तो आज भी हमने सीखा even today you are my friend. बार बार कोई चीज़ रिपीट हो रही है तो वहां पे हम बार बार वर्ड लगाते हैं। बचपन से इसके लिए आपने एक वर्ड सीखा था अगेन एंड अगेन, इसकी जगह पे आप आज से लगाएंगे टाइम एंड अगेन। बार बार तुम मुझे फोन करते हो, time and again you call me. बार बार मैं स्कूल जाता हूँ, time and again I go to school. बार बार हम मिलते हैं, time and again we meet. ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से इस वर्ड का हम इस्तेमाल करेंगे। जब जब यानी कि एज एंड when, कोई एक्टिविटी जब हो रही हो तो वहां पे जब जब वर्ड हम लगाते हैं। जब जब मैं तुम्हें बुलाऊंगा तो as and when I will call you. जब जब तुम खेलते हो, as and when you play. जब जब मैं कुछ खाता हूं, as and when I eat something. ठीक है दोस्तों, जब जब कोई रिपीट चीजें आप रिपीट करोगे तो वहां पे आप एज एंड when word का इस्तेमाल करेंगे जब जब की जगह पे। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास सारा दिन, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग इसका यूज करते हैं। सारा दिन मैं घर में रहता हूं, तो सारा दिन को इंग्लिश में हम बोलेंगे ऑल डे लॉन्ग। सारा दिन मैं घर में रहता हूं, all day long I stay at home. सारा दिन मैं पढ़ाता हूं, all day long I teach. सारा दिन तुम खेलते हो, all day long you play. आप चाहो पूरा एक्सप्रेशन दो, चाहो तो खाली वर्ड को रिप्लेस कर दो। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों हमारे पास रात दिन, यानी कि राउंड द क्लॉक। स्टूडेंट्स रात दिन मेहनत करते हैं, student do hard work round the clock, या round the clock students do hard work. इस तरह से भी आप इसको बोल सकते हो। रात दिन तुम पढ़ाते हो, round the clock you teach. रात दिन मैं खाता हूं, round the clock I eat. ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हम इसका इस्तेमाल करेंगे। हाल ही में एक ऐसा वर्ड है जो हम लोग पास के लिए यूज करते हैं, वहां पे इंग्लिश में आप इसको बोलेंगे रिसेंटली। हाल ही में तुम मेरे दोस्त बने, recently you became my friend. हाल ही में मैं स्कूल गया, recently I went to school. हाल ही में मैंने देखा, रिसेंटली I saw. तो इस वर्ड का जो मैक्सिमम यूज है वो पास में जाके हमें करना होता है।
आज के बाद यानी कि आफ्टर टुडे, आज के बाद मैं तुम्हें नहीं मिलूंगा, after today I will not meet you. आज के बाद हम क्रिकेट नहीं खेलेंगे, after today we will not play cricket. ठीक है दोस्तों, अभी हम इसका यूज समझ रहे हैं, practice कैसे करनी है फिर मैं आपको बताता हूं। दो वर्ड से दोस्तों जो हमें बड़ा परेशान करता है, परसों, आने वाला परसों और जो बीत गया वो परसों, इसको हम कैसे बोलें। मैक्सिमम लोग इसको हिंदी में ही बोलना पसंद करते हैं क्योंकि वो confuse हो जाते हैं कि क्या इसको लगाना है। तो मैं आपको उसके वर्ड्स बताता हूं। अगर आप बीते हुए परसों की बात करें यानी कि जो चला गया है, तो वहां पे हम लगाएंगे डे बिफोर यस्टरडे। परसों मैं तुमसे मिला था, day before yesterday I had met you. परसों मैं स्कूल गया था, day before yesterday I had gone to school. ठीक है दोस्तों, तो अगर जो बीत गया है वो वाला परसों की आप बात कर रहे हैं तो वहां पे वर्ड लगाएंगे डे बिफोर यस्टरडे। और अगर आप आने वाले परसों यानी कि जो आने वाला है उसकी बात कर रहे हैं तो वहां लगाएंगे डे आफ्टर टुमारो। ठीक है, परसों मैं तुमसे मिलूंगा, day after tomorrow I will meet you. परसों हम बात करेंगे, day after tomorrow we will talk. ठीक है दोस्तों, तो I hope so ये कंफ्यूजन आपको दूर हो गया होगा। नेक्स्ट वर्ड है इस समय, दिस टाइम। ये कॉमन वर्ड है, काफी ज्यादा यूज हम करते हैं। इस समय मैं खाली हूं तो this time I am free. इस समय तुम मेरे दोस्त हो, this time you are my friend. इस समय मैं कुछ खा रहा हूं, this time I am eating something. ठीक है दोस्तों, तो ये वर्ड है हमारा इस समय, इसको इंग्लिश में आप बोलेंगे दिस टाइम। और लास्ट वर्ड हमारे पास है नेवर, यानी कि कभी नहीं, मैं कभी नहीं जाऊंगा, I will never go. तुम कभी नहीं आओगे, यू विल नेवर कम। हम कभी नहीं मिलेंगे, वी विल नेवर मीट। तो I hope so दोस्तों ये वर्ड्स आपको समझ में आए होंगे। अभी हम इनको समझ रहे हैं कि इनके हिंदी क्या है, इंग्लिश क्या है, इनको हमें बोलना कैसे है। अब बात करते हैं practice की कि इनकी हमें practice कैसे करनी है। आप पहले इनको एक पेज पे लिख लीजिएगा या फिर इस वीडियो को दोबारा देखिए, आपको वो वर्ड्स क्लियर हो जाएंगे, उनको फिर लिख लीजिए। उसके बाद एक एक करके वर्ड को उठाइए और उसको बोलना शुरू करिए, और इतना तेज कि आपको अपनी आवाज़ साफ साफ सुनाई दे। थोड़ी practice करने से ये वर्ड आपके माइंड में स्टोर हो जाएंगे और फिर डेली लाइफ में यूज करना है। दो काम आपको करने हैं, पहले इनकी practice भी करनी है और दूसरा जब भी ये वर्ड आपको यूज करने है अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में, तो इनको इंग्लिश में रिप्लेस करके ही बोलिए। भले ही आप हिंदी बोल रहे हैं नो इशू, पर ये वर्ड्स आज से ही आप हिंदी में रिप्लेस कर देंगे इंग्लिश के अंदर ले जाके इसको। पहला वर्ड हमने उठाया सेल्डम, कभी कभी, कभी कभी मैं जाता हूँ सेल्डम आई गो, कभी कभी मैं आता हूँ सेल्डम आई कम, कभी कभी मैं बोलता हूँ सेल्डम आई स्पीक। ऐसे आपको इसको बोलना है। जो भी मैं आपको सिखा रहा हूँ दोस्तों, रिसेंटली मैंने आपको सिखाया था कि फ्लुएंट इंग्लिश कैसे बोलते हैं, वहां से आप समझ गए थे कि एक्सप्रेशन को कैसे स्ट्रेच करना है। अगर वो वीडियो आपने मिस कर दिए, आई बटन पे क्लिक करिए, वहां से वो वीडियो मिल जाएगी। फ्लुएंट इंग्लिश कैसे बोलनी है वो आप सीख जाएंगे। उसी पैटर्न को आपको फिर इन वर्ड्स पे भी practice करना है। जब एक वर्ड आपका क्लियर हो फिर दूसरे पे जाइए, फिर तीसरे पे जाइए, स्टेप बाय स्टेप इन पूरे पंद्रह वर्ड्स की practice करिए। एक वर्ड उठाया, उसके छोटे छोटे एक्सप्रेशंस बनाए, उनको बोला, जब वो क्लियर हो जाए तभी अगले वर्ड पे हम गए। उससे क्या होगा, वो माइंड में स्टोर होगा। दूसरा काम आपको जो करना है वो ये है कि आपको इनको यूज करना शुरू करना है आज से ही। अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में जब भी आप बात कर रहे हैं, इन वर्ड्स को इंग्लिश में बोलना शुरू करिए। फिर देखिए कैसे मैजिक होता है और कैसे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, कैसे वर्ड्स आपकी इंग्लिश में एक पावर लेके आते हैं। तो I hope so दोस्तों आज की वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। इनकेस फिर भी कोई डाउट आपके मन में रह गया है, प्लीज कमेंट बॉक्स में जाइए और मुझसे वो क्वेश्चन पूछिए, मैं आपकी हेल्प करूंगा। Practice जरूर करिएगा दोस्तों, और जो भी वर्ड्स आपने मैंने अभी समझे हैं उनको यूज करना आज से जरूर शुरू कर दीजिएगा। अगर आपको मेरा channel पसंद आ रहा है इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस मत हो।
दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.